हॉस्पिटल में जो सीन शूट हुआ वो ये था कि गूंस के साथ रज़ाक की लड़ाई हो जाती है, नित्यम भी की भी फाइट होती है, तो रज़ाक इंजर्ड है और वो हॉस्पिटल में आता है। अब Sonam को पता है कि रज़ाक उसका हथियार बन सकता है, इसलिए वो बेसिकली रज़ाक के माइंड में ये डालने आई है कि तुम्हें जो गरीबी है, जो भूखमारी है, तुम्हारी जो भी परेशानियाँ हैं, उसके लिए I think Saavi he correct person है। तो तुम इलेक्शन में saavi को अपनी तरफ से खड़ा कर दो तो saavi तुम्हारी सारी मदद, सा, saavi तुम्हारी जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व कर देगी, क्योंकि saavi के पास अब पावर आ गया है। तो वो इस तरह से उसको मैनिपुलेट कर रही है।
वेल, अगर देखा जाए कि saavi को नो Sonam पूरी तरीके से ट्राई कर रही थी कि saavi और नित्यम की शादी ना हो, और फिर सडनली कुछ हुआ और शादी हो लगी उन लोगों को हो गई, जब Sonam नहीं चाहती थी। अभी Sonam आगे क्या कुछ करने वाली है?
Sonam बस यही करने वाली है कि अभी शादी तो हो गई है पर उन दोनों को एक नहीं होने देना, तो वो किस तरह से क्या-क्या चीज़ें करती है कि उन दोनों को, उन दोनों के बीच में हमेशा कड़वाहट रहे या you know, अ, नित्यम को ये समझ आ जाए कि saavi ये लाइफस्टाइल में कभी नहीं ढल पाएगी, तो वो सब कोशिशें कर रही है।
You know, बारिश की मौसम है, ये इन दौरान घर से और सेट तक आने में क्या परेशानियाँ होती है आपको?
मेरा घर I think I <laughs> थोड़ा सा बस कीचड़ वगैरह है, बाकी तो I love rains, तो मज़ा आता है मुझे, बट, uh, हाँ कीचड़ का थोड़ा प्रॉब्लम है, बाकी तो मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। I love travelling.
बचपन में ऐसा कुछ रहता है कि कागज़ की नाव बना के पानी पे चलाए, तो आपने कुछ ऐसा कुछ किया या रोड पे चलती हुई, अ, उसमें छपा
मैंने जो हाँ छपाक मैंने बहुत बार किया हुआ है और, uh, मैं तो अभी भी करती हूँ। जब पैकअप वगैरह हो गया तो भीगने का मन हुआ तो भीग गए, छपाक कर लिया। तो I think वो छोटे बच्चों वाली हरकतें तो अभी भी जारी है, जानबूझ के you know umbrella नहीं रखना, अरे भीग के जाएँगे घर, तो वो चीज़ें अभी भी कंटिन्यू है।
You know, नो, जब भीग के जाते तो घर वाले भी चिल्लाते हैं, तो ऐसा कुछ आपका मेमोरेबल हो?
मेरा बस, अ, एक ही मेमोरी है मुझे स्कूल का जो याद है कि मम्मी हमेशा रेनकोट देती थी कि बेटा, अ, जब, अ, तुम्हारा पै-, पैकअप क्या बोल रही हूँ यार, सो सॉरी, स्कूल से जब भी छुट्टी होगी तो, अ, तुम रेनकोट पहन के आना, और मैं कभी नहीं पहन के आती थी, मैं हमेशा भीग के आती थी। तो ये एक गुड मेमोरी है मेरी।
Thank you so much.
Thank you.
ये जो अपने फैंस को कुछ ऐसा रूटीन बताओ कि मौसम के बारे में जो उनको बर-, अ, इस टाइम उनको फॉलो करना चाहिए।
I think बारिश का मौसम है तो सबसे पहले तो आप लोग अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए, क्योंकि ये मौसम में थोड़ा सर्दी ज़ुकाम, अ, बुखार ये सब होता रहता है। बट नेवरदलेस आपको ये सीज़न एंजॉय करना है तो आप अपने लव्ड वंस के स-, आप, आप अपने लव्ड वंस के साथ या अपनी फैमिली के साथ आप बाहर जा सकते हैं, लॉन्ग ड्राइव्स पे जा सकते हैं, म्यूज़िक एंजॉय कर सकते हैं। बट केयरफुल रहिए क्योंकि रोड्स भी स्लिपरी हो जाती है काफ़ी रेनी सीज़न में। माउंटेन एरियाज़ में जाना थोड़ा सा अवॉइड कीजिए क्योंकि वहाँ पे भी, अ, ऑब्वियसली सिचुएशन सही नहीं होती है। तो बस एंजॉय कीजिए, पर थोड़ा सा अपने सेफ्टी मेजर्स साथ में लेकर चलिए एंड, uh, खूब सारा पानी पीजिए, अपने स्किन का ध्यान रखिए। बारिश का मौसम है तो पूरा लुत्फ उठाइए मार-, uh, इस मौसम का।
Thank you so much.
Thank you.